अजय जी, एक मेरे को बात ध्यान आ गई, जब मैं अधिकारी था, चीफ इंजीनियर पाँच साल रहा और एक साल में इंजीनियर इन चीफ रहा।
हम्म, हम्म, हम्म,
हमारे मौजूदा MLA एक बार भी छः साल के दौरान चंडीगढ़ में ऑफिस में नहीं आए किसी भी बवानी खेड़ा की समस्या के लिए।
हम्म, अच्छा जी।
और जब एस्टिमेट बनते थे और बवानी खेड़ा का कोई एस्टिमेट आता था तो हम तो पास करके भेज देते थे, लेकिन जब गवर्नमेंट से सैंक्शन आती थी हम उनको कहते रहते थे भाई विधायक जी ऊपर से सैंक्शन करवा ले, लेकिन कभी इन्होंने मतलब बवानी खेड़ा के लिए कोई काम किया।
हम्म, हम्म, हम्म। नमस्कार, मैं अजय। वही वादा याद है, मेरे याद है कि गली गली में मैंने MLA बनाने हैं, जिसकी बातों में, जिसकी ईमानदारी में, जिसकी मैनिफेस्टो में दम हो, आप उसको चुनने का काम करना। मेरा तो काम यही है कि लोग कमेंट कमेंट करते हैं तो कितने का MLA बना होगा? अरे मैं MLA को बनाऊं, MLA तो जन-, जनता बनाओगी, उस हल्के के लोग बनाएंगे, लेकिन मेरा काम है उस व्यक्ति का परिचय दिखाने का कि व्यक्ति के परिचय में कितना दम है और क्या ये आपके लिए सक्षम है, आपके हल्के के लिए, क्या आपके हल्के में सक्षमता से काम करवाने में, बिल्कुल वहां आवाज गूंजाने में कामयाब है या तो। इसलिए तो अब मैं गली गली में MLA बना रहा हूँ, तो मेरे आगे सब चीफ इंजीनियर साहब बैठे हैं हरियाणा के, तो अगला आवाज इनकी कि ये MLA के दावेदार है और कहीं ना कहीं डंके की चोट पर MLA की दावेदारी ठोक रहे कांग्रेसपार्टी से। सर नमस्ते, कैसे हैं सर? सर पहले तो आप थोड़ा परिचय- अपने दे दो परिचय।
मेरा नाम विनोद भूषण दहिया है, तिगड़ाना मेरा गांव है, बवानी खेड़ा हल्का और डिस्ट्रिक्ट भिवानी पड़ता है, लेकिन लोकसभा हमारी हिसार पड़ती है।
हिसार पड़ती है।
जी।
वैसे सर आपकी लोकसभा हिसार पड़ा है, बाकी सारा काम आपका बहने चला है, है ना?
भिवानी में, हाँ, भिवानी में खासकर तेरह सेक्टर में हमारा तिगड़ाना आधा रह रहा है।
आधा आधा के सारा काम पूरा उठ के रहा है सर।
हाँ, गाँव हाँ बिल्कुल।
तो सर अब की बार आपने किस तरह सोचा, सोचा कि मैं चुनाव लड़ूं और लड़ाई करके ये काम करने का काम?
मेरी जो ये फैमिली बैकग्राउंड है, मेरे पिताजी जो है चरखी दादरी से तीन बार विधायक रहे हैं, उन्नीस सौ सड़सठ में, अड़सठ में और बहत्तर से लेकर सतहत्तर तक। उसके बाद बिजली बोर्ड के मेंबर बने। उसके बाद फिर रा-, राजीव गांधी जी ने इनकी ईमानदारी को देखते हुए इनको इनाम दिया, पब्लिक सर्विस कमीशन का मेंबर बनाया। और पब्लिक सर्विस कमीशन से जब ये आए तो बिल्कुल बेदाग आए और वहाँ छः साल रह गए, पर वहाँ पर लोगों के बिल्कुल मेरिट पे काम करे, खूब काम करे, लोगों को नौकरियां दी मेरिट पर।
थोड़ा परिचय आपका हो जाए।
मैं क्योंकि नौकरी में था तो नौकरी में रहते रहते मैंने सामाजिक संगठन चलाए और संविधान के प्रति जागरूक करके मैंने कई स्टेटों में मैंने से-, सेमिनार किए।
हम्म।
तो नौ ये जो सामाजिक संगठनों की एक लिमिट होती है, एक दायरा होता है, बहुत ज़्यादा कुछ कर नहीं सकता। और फिर सर्वोच्च पोस्ट, सर्वोच्च पद से ये P W D B and R का इंजीनियर इन चीफ पद होता है, मैं मेरी कास्ट में उस पद तक पहला आदमी हूँ जो वहाँ पर पहुँचा हूँ। और पूरी नौकरी के दौरान मैं बिल्कुल ईमानदार रहा और बढ़िया काम किया।
नहीं सर, अगर कमाने को तो आप कुछ भी कमा, कमा सकते हो, कमा, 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 कमा के तो चाहे घर के घर भर लेते।
हाँ बिल्कुल भर सकते थे। पब्लिक सर्विस कमीशन का आपने देख लिया होगा कितना हाल है, क्या हाल है, लेकिन उनके बारे में आप पता कर सकते हो।
छोटा मोटा तो बिल्कुल।
यहाँ इस क्षेत्र के बहुत लोग लगवाए हैं, बहुत लोग मेरिट पर किया, बिल्कुल बिल्कुल कंट्रोवर्सी में नहीं आए और बहुत ही अच्छा काम रहा उनका।
तो जी साहब, अब आपने बस खुले बैटिंग करनी शुरू कर दी। तो अब मैदान में खुल के आ चुके आप।
बिल्कुल। हाँ, मैं खुल के आया हुआ हूँ। मैं रिटायर हुआ था 2021 में अक्टूबर में, और दिसंबर में मैंने हुड्डा साहब के नेतृत्व में मैंने कांग्रेस ज्वाइन कर ली थी और तब से मैं लगातार हलके में ही रह रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
तिगड़ाना मेरा गांव है, गांव में रहता हूँ। कोई भी हलके का आदमी मेरे को कभी भी अप्रोच कर सकता है, आ सकता है, मिलता हूँ लोगों से।
लेकिन दहिया साहब आपका हल्का में तो MLA बनाने वालों की कमी है ही नहीं, वरना है घर गली MLA बनने लग रहे हैं।
हाँ, सबका अपना संवैधानिक अधिकार है, कोई भी अप्लाई कर सकता है। अब तो 90 एमएलओ के लिए आवेदन भी मांग ली है पार्टी ने, तो सब कोई जो भी इच्छुक होगा आवेदन करेगा और मेरिट और सर्वे के आधार पर टिकट दिए जाएंगे। पार्टी ने पहले ही कह दिया, तो ये है, उसमें हम भी एक प्रबल दावेदार है टिकट।
दिया तो दहिया साहब आप लोगों के बीच में जाके क्या तो कमिटमेंट करेंगे, क्या किस तरह से आप उनका काम करने का काम करेंगे? क्योंकि लोग आपका जो गरीब तबका तबका बोलता है, हल्का बोलता है कि एक तो एससी हल्का हो गया, एक गरीब तबका हल्का है, तो गरीब तबके की किस तरह से आवाज बनेंगे आप, किस तरह से बन पाएंगे?
हम्म। हाँ, मैं तो 3 साल से जब हलके में गया तो मैंने देखा कि वहाँ पर मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर के नाम पर कुछ भी नहीं है। शिक्षा और स्वास्थ्य तो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। स्कूल में चले जाओ मास्टर नहीं मिलता, अस्पताल में चले जाओ डॉक्टर नहीं मिलता, और इंफ्रास्ट्रक्चर सड़क जो है गड्ढों में सड़क, सड़क में गड्ढे नहीं गड्ढों में सड़क है। बलियाली और बनवा बवानी जैसे गांव में जाकर देखो तो आपके घुटनों तक पानी, आपको सीवरेज का भरा भी मिलता है। तो ये इतनी दुर्दशा, और 40 साल से हम देख रहे हैं BhawaniKheda का कोई विकास की तो बात छोड़ो, उसका थोड़ा सा वैसे भी ठीक कर दे तो बीमारियां तो ना फैले कम से कम। इतना बुरा हाल है। तो मैं, मैंने सोचा, मैंने कहा ये काम तो पॉलिटिकली ठीक हो सकता है जब फंड्स मिले।
बड़ी कलम आएगी जब ब- बड़े काम होंगे।
हाँ, हाँ।
तो दहिया साहब जिस प्रकार से आपको तीसरी बार के MLA हो, अब तो मंत्री बन गए, तो उनका आप काम कहाँ देखते हो और उनके काम में क्या शैली ऐसी रही कि जो हल्के में विकसित हल्का नहीं हो पाया, क्योंकि आप अधिकारी रहे हैं।
जो मौ-, मौजूदा MLA हैं जो हैं बीजेपी के हैं, तो मैंने गांव में उनके बारे में यही सुना, लोगों ने ये कहा ना तो MLA बनने से पहले कभी लोगों से मिले, ना MLA बनने के बाद मिले, और मंत्री बनने के बाद तो चंडीगढ़ ऐसे बैठ गए बिल्कुल, क्योंकि लोगों के बीच में जाते हैं तो लोग सवाल करते हैं, काम उनके हुए नहीं, सवाल करते हैं, सवालों का जवाब देना नहीं चाहते, सवाल, सवालों का जवाब है ही नहीं उनके पास, तो इसलिए लोगों से बचते फिर रहे हैं।
तो क्या लगता है कि उस जिस प्रकार तीन तीन बार MLA बनाया हल्के ने, तो क्या सोच के बनाया था, किस लिए बनाया था, और वो MLA मंत्री बनने के बाद में क्या कर सकता अपने हल्के के लिए?
MLA बहुत कुछ कर सकता है, MLA ग्रांट ला सकता है, MLA विकास कार्य कर सकता है, MLA अफसर से जा, जाकर मिलकर उसके एस्टीमेट बनवा सकता है, MLA, MLA तो बहुत कुछ काम कर सकता है, लेकिन नीयत साफ हो तो।
नीयत साफ हो तो नीयत आपके MLA साहब, आपने कहा कि नीयत साफ थी नहीं।
नीयत, नीयत साफ नहीं नहीं, नहीं, नीयत साफ नहीं।
जिस प्रकार से दहिया साहब आपके हल्के में एक चीज और सिस्टम चला हुआ कि समाज सेवी ज्यादा, आपकी पार्टी के अंदर समाज सेवी भी हैं, कोई तीर्थ यात्रा के नाम पर, कोई अम, भाई दान के नाम पर, कोई कुछ करने का काम कर, ये इस तरह काम भी करे, तो क्या मानते हैं ये इन ये काम करने से वोट मिल जाते हैं क्या?
से बात तो ठीक है, लेकिन जहाँ तक जो पैसा लुटाने की बात है तो वो पैसा कहाँ से आया, बात तो ये भी सो, सोचने वाली है।
जायज़ बात है।
हम इतने बड़े पद से रिटायर हो, हाँ
सही बात, आपने बहुत बड़ी बात कही कि पैसा लुटाना तो आसान है, लेकिन आया कहाँ से, वो सोचने वाली बात बड़ी बात है।
हाँ, आया कहाँ से, बात सोचने वाली। और जिनके ऊपर ईडी के केस लगे हुए हैं, फोर ट्वेंटी के केस लगे हुए हैं, ये पहाड़ी जो डाडम पहाड़ी के केस लगे हुए हैं, अब उनके पास पैसा आया कहाँ से, सवाल ये है।
हम्म। पैसा आया कहाँ से?
पैसा लुटाना तो पैसा कोई भी लुटा देगा जब इस, इस तरह का पैसा होगा।
तो जैसे अब आपने क्या मैनिफेस्टो बनाया अपने हल्के के लिए और क्या क्या काम करने का काम करेंगे आप?
मैंने सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करना है, जो वहाँ की सीवरेज व्यवस्था है, पानी की सप्लाई की व्यवस्था, पानी की सप्लाई की जो आज मैं आपको बता दूं, वहाँ पब्लिक हेल्थ की टंकी में पानी नहीं है, जबकि नहर में पानी है।
ठीक है सर। जी।
नहर में पानी, पब्लिक हेल्थ की टंकी में पानी नहीं आ रहा, क्यों? क्योंकि वहाँ लाइन नहीं है। तो ये MLA के काम है, ये MLA करवा सकता है काम, खूब करवाने चाहिए। लोग प्यासे मर रहे हैं, सीवरेज का पानी मिक्स होकर आ रहा है उसमें। जो
तो ये सब आपको कि, किस किस तरह लगता है कि मैं सक्षम हूँ और मैं टिकट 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 का प्रबल दावेदार हूँ?
देखो, मेरी पृष्ठभूमि राजनीतिक रही है, सामाजिक काम मैंने पूरी सर्विस के दौरान करे हैं, और सर्विस में मैंने जो मेरा महकमा रहा है डिपार्टमेंट, वो पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट का था, सड़कों का महकमा, बिल्डिंग का महकमा, और सारे डिपार्टमेंटों से मेरा अच्छा लाइजन था।
तो
तो पब्लिक हेल्थ का और पब्लिक रोड्स का जो मैं काम कर सकता हूँ वो तो मैं पहले छः महीने में कर दूँगा।
तो जी साहब, जिस प्रकार से आपकी कोई हाईकमान से बात हुई है, किस प्रकार की बातें चल रही हैं, क्या
ना? हाईकमान तो सारी चीज़ देखेगा ना, हर हाईकमान तो अपने मेरिट भी देखेंगे और सर्वे के आधार पर टिकट देंगे। और अब तो कांग्रेस ने, कांग्रेसपार्टी ने एक प्रस्ताव ही पास कर दिया कि दो बार हारे हुए विधायक को टिकट नहीं है, ये कांग्रेस की उसमें पास हो गया।
लेकिन वो लोग तो बहुत बढ़ चढ़ के वो करें कि हमें टिकट के प्रबल दावे, प्रबल प्रबल दावेदार हैं, बाकी वो हमारे पीछे ही नहीं।
अब देखो, तीन बार विधायक रह लिए, दो बार हार चुके हैं, तो उस प्रस्ताव में तो वो कवर होते नहीं है।
अच्छा जी।
दूसरा मेरिट की आ जाओ, मेरिट में भी मतलब नहीं है।
हम्म।
तो अब कोई नए आदमी का मौका, और जनता भी चाहती है, जनता ने मन बना लिया है कि कोई नया आदमी आए, सक्षम आदमी हो, पढ़ा लिखा हो, ईमानदार हो, वही पब्लिक के काम करेगा।
तो जैसे आप कितने सक्षम अपने हल- हल्के के लिए मानते हैं अपने आप को?
मैं तो सक्षम हूँ और मैं ईमानदार हूँ, पढ़ा लिखा हूँ, हर उसकी ऑफिस की गतिविधियों को जानता हूँ, सरकार से अपना काम करवाऊंगा, लोगों के काम करवाऊंगा, दुख तकलीफ दूर करवाऊँ करूँगा उनकी।
छप्पन साल गाँव आपके हल्के में?
छप्पन गाँव।
छप्पन गाँव है। तो छप्पन गाँव के अगर भिवानी BhawaniKheda हल्के की सबसे मेन समस्या मानी जाए, अहम समस्या, तो क्या देखते हैं दिया सब?
हेल्थ और एजुकेशन की समस्या तो है ही।
अच्छा जी।
हेल्थ और एजुकेशन, अस्पताल में जाकर देख लो, बहुत बुरा हाल है। मशीनें पड़ी हैं लेकिन उनको चलाने वाले टेक्नीशियन नहीं है। लैब है, लैब के अंदर को मतलब कोई उनकी वो जांच होती नहीं है।
लेकिन ये सब सरकार कह रही है कि हमने बहुत बड़े बड़े काम कर दिए, चाहे प्रत्येक अंतिम छोर तक व्यक्ति के काम पहुंचाए हैं।
नहीं, सरकार के काम तो उसमें नारों में है, बस नारे।
नारों पर, वो धरातल पर कोई काम नहीं है इनका बिल्कुल भी। सरकार के काम ठीक होते तो अभी लोकसभा में क्या हाल हुआ उनका, उनके कैंडिडेट्स को मतलब बुरा ही हाल हुआ, दस से पाँच पे आ गए और छप्पन हलकों विधानसभा हलकों में कांग्रेस जीतती हुई है। तो सरकार के काम ठीक होते तो लोग देते ना वोट, वोट नहीं मिले इनको।
तो ये सब जिस प्रकार से आपके पिता तीन तीन बार MLA बने, तो अब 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 आपका भी शुरुआत हो उसको लगता है कि आपको हल- हल्का MLA बना के निकालेगा?
ये तो जनता तय करेगी ना, जनता देखेगी भाई किस कौन कैंडिडेट इनके काम कर सकता है, कौन कैंडिडेट इनके दुख दर्द दूर कर सकता है, और ऊपर फिर पार्टी ने भी सोचना है।
नहीं डॉक्टर साहब, ये सब जितने भी लोग सक्षम है, अपने आप को सक्षम मानते हैं, तो क्या आप मानते हैं कि उन लोगों से आप मजबूत सक्षम कैंडिडेट साबित होंगे?
हाँ, मैं उनसे मजबूत हूँ कैंडिडेट, मेरे मेरी प्रबल दावेदारी है और मैं सेवा भाव से ही आया हूँ बिल्कुल, और मतलब कोई किसी किस्म का मेरे अंदर वो प्रपंच नहीं है, नहीं, काम करना बस।
यानी काम के प्रति किंतु परंतु नहीं है, काम करना है, काम करने।
अजय जी एक मेरे को बात ध्यान आ गई, जब मैं अधिकारी था, चीफ इंजीनियर पाँच साल रहा और एक साल में इंजीनियर इन चीफ रहा।
हम्म हम्म हम्म
हमारे मौजूदा MLA एक बार भी छः साल के दौरान चंडीगढ़ में ऑफिस में नहीं आए किसी भी बवानी खेड़ा की समस्या के लिए।
हम्म। अच्छा जी।
और जब एस्टीमेट बनते थे और बवानी खेड़ा का कोई एस्टीमेट आता था तो हम तो पास करके भेज देते थे, लेकिन जब गवर्नमेंट से सैंक्शन आती थी हम उनको कहते रहते थे भाई विधायक जी ऊपर से सैंक्शन करवा ले, लेकिन कभी इन्होंने मतलब बवानी खेड़ा के लिए कोई काम किया नहीं।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है सर, आपका MLA रेस्ट हाउस में बार बार मिलते रहते हैं, हर बार दिख दिखते हैं।
हाँ, तो रेस्ट हाउस तक सीमित हो गए ना, पब्लिक में अगर जाएंगे तो सवाल उठते हैं, जनता सवाल करती है और सवाल के जवाब ये दे नहीं पाते, इसलिए सामना करते ही नहीं, अपने रेस्ट हाउस में आके सो जाते हैं, क्या करेंगे।
हम्म हम्म। लेकिन सर आपने तो बहुत बड़ी बात बता दी कि MLA के लिए काम आओ और MLA काम नहीं करता तो फिर हल्के का होगा क्या?
हाँ, तो फिर हल्का इसीलिए इन्होंने बिल्कुल छोड़ दिया ना, बिल्कुल हल्का मतलब वो
तो अगर आप अपने नब्बे हल्कों के अंदर आज अपने हल्के की स्थिति आप कहाँ मानते हैं दिए सब?
हमारा हल्का तो बहुत नीचे आ गया, हमारा हमारा हल्का विकास के क्षेत्र में बिल्कुल नीचे है।
यानी नब्बे स्थान में आपका हल्का मानना है, नब्बे में लोग और ऊपर से,
हाँ, ना ना, सबसे नीचे हमारा हल्का।
यानी नब्बे हल्का आपका है
पहले झज्जर हल्का हुआ करता था किसी जमाने में, लेकिन दीपेंद्र हुड्डा जी ने झज्जर को पेरिस बना दिया।
कमजोर,
हाँ, झज्जर में जाके देखो तो आप मतलब क्या मतलब कमाल कर रखा है उन्होंने।
पेरिस बना दिया, तो आपका मैंने पेरिस नहीं बना पाया।
हमारा MLA तो उसको बवानी खेड़ा ही बना दे।
<laughs> तो ये आप पेरिस बनाओगे?
बात ही, हाँ हाँ, हम बना देंगे, बिल्कुल बनाएंगे।
आप बनाओगे पेरिस, आप पेरिस बनाएंगे। चलो जी, दिया साहब ने कहा कि पहले से हमारे MLA तो नहीं बनाया, लेकिन यह है कि हमारा वादा रहा कि पहले से हम बनाने का काम करेंगे। अगर Bhajpa है, कांग्रेसपार्टी ने उधर हुड्डा साहब ने विश्वास जताया और टिकट देने का काम किया, तो वास्तव दिखाई जाएगी कि काम MLA ये कर सकता है अपने हल्के के लिए, चाहे उसको आप चंडीगढ़ बना लो, चाहे उसको आप पेरिस का रूप दे लो। JNC NEWS से अजय नायक, दीपांशु शर्मा की खास रिपोर्ट।